दोस्तों इस वीडियो में आप सीखेंगे कि VLC मीडिया प्लेयर से किसी भी वीडियो को IDEO में कनवर्ट कैसे करते हैं तो बिना देरी किये चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं देखिए दोस्तों अभी हम अपनी home screen पर आ चुके हैं यहां desktop पर देखिए कि यह हमारी एक वीडियो है तो दोस्तों इसी वीडियो को IDEO MP3 में convert करना है तो किसी भी वीडियो को IDEO में convert करने के लिए सबसे पहले VLC Media Player open कर लेना है जैसा कि आप देख रहे हैं इसके बाद menu bar में सबसे पहला option मीडिया का है तो अभी हम इसी option पर किलिक करते हैं इसके बाद यहां पर convert या save का एक option मिलेगा यहां पर आपको सबी option के अलग-अलग shortcuts भी मिल जाएंगे तो देखिए अभी हम convert save पर किलिक कर देते हैं इतना करने के बाद यहां पर open media का box open हुआ अब यहां पर यह जो add का option है तो simply add पर किलिक कर देना है इसके बाद यहां से आपको अपनी उस video को select करना है जिसको IDEO में convert करना चाहते हैं जैसे अभी हम यहां से अपनी उसी video को select कर लेते हैं जो कि अभी आपने desktop पर देखा था इतना करने के बाद simply open पर किलिक कर देना है अब यहां पर convert या save पर किलिक करना है इसके बाद यहां पर आपको एक profile का option दिखाया जाएगा इसके अंदर बहुत सारे option है इन सब का मतलब यह है कि आप अपनी video को इन में से जिस format पर चाहें convert कर सकते है फिलाल अभी हमको idio mp3 में करना है इसलिए हम यहां पर idio mp3 option को select कर लेते हैं अब last में आपको एक browser दिखेगा यानि कि आपकी idio convert होने के बाद कहां पर save हो तो इसी browser पर किलिक करना है अभी हम अपनी converted idio को desktop पर save करना चाहते हैं इसलिए यहां desktop को select करना है इसके बाद नीचे file name में आप कोई भी नाम दे सकते हैं जैसे अभी हम यहां पर गुपु sir mention कर देते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं इतना करने के बाद simply save पर किलिक कर देना है फिर start कर देना है बस आपके वीडियो idio mp3 में convert होना start हो जाती है convert होने के बाद vlc को close कर देना है अब आप अपने desktop पर देखिए converted idio desktop पर save है तो इस तरह से आप किसी भी वीडियो को idio में convert कर सकते हैं अभी के लिए बस इतना ही नेक्स वीडियो में हम और टिप से जानेंगे वीडियो अच्छा लगा हो तो like share और चैनल को subscribe ज़रूर करिए मिलते हैं अगली वीडियो में take care